Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. आप सभी का मेरे channel the Hindu analysis classes में स्वागत है। तो चलिए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। So today's first news is government launches app for information on vacant beds in city hospitals. Delhi के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने एक ऐप लॉन्च किया है, दिल्ली कोरोना ऐप, जिसके थ्रू हमें गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल से जितने भी वैकेंट बेड्स और वेंटिलेटर्स हैं उनकी इंफॉर्मेशन हमारे मोबाइल फ़ोन पे ही प्रोवाइड हो जाएगी। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये सुबह दस बजे से लेकर रात के शाम के छः बजे तक अपडेट होती रहेगी हर रोज़। और एक नंबर भी प्रोवाइड किया गया है वन ज़ीरो थ्री वन, जिसके थ्रू लोग कॉल करके कॉल करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि हॉस्पिटल्स में कितने बेड्स अभी अवेलेबल हैं। और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये एसएमएस के थ्रू उनको उनके फ़ोन पे प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो आप इस ऐप का नाम याद रख सकते हैं। इस ऐप का नाम है दिल्ली कोरोना। किसके द्वारा लॉन्च की गई है? ये दिल्ली के चीफ मिनिस्टर मिस्टर अरविंद केजरीवाल के द्वारा लॉन्च की गई है। किससे रिलेटेड है ये? वैकेंट बेड्स और वैकेंट वेंटिलेटर्स की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए यूज़ होता है। अब ये कुछ बातें हैं जो आपको दिल्ली कोरोना ऐप के बारे में जाननी चाहिए। पहला है, you do not require to make an account और लॉगिन। जब आप इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो आपको कोई भी अकाउंट क्रिएट करने की या फिर लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये बिल्कुल आरोग्य सेतु ऐप की तरह काम करेगा। जैसे ही आपने इसको इंस्टॉल किया ये आपके फ़ोन नंबर से लिंक्ड हो जाएगा ऑटोमेटिकली और आप फिर इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके होम स्क्रीन पर ही आपको कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जितने भी बेड्स अवेलेबल हैं और जितने भी वेंटिलेटर्स अवेलेबल हैं हॉस्पिटल्स में उनकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये दो लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, इंग्लिश और हिंदी। एक मोर इन्फॉर्मेशन का बटन भी आपको मिलेगा जिस पे आप कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जितनी भी आ, और भी इन्फॉर्मेशन है वो आप तक मिलती रहेंगी। इस पे एक हेल्पलाइन बटन भी आपको मिलेगा जिस पर क्लिक करते ही आप दिल्ली गवर्नमेंट की कोरोना हेल्पलाइन पर पहुंच जाएंगे, जो कि आपको उनके व्हाट्सएप तक रीडायरेक्ट कर देगा। ये ऐप में, इस ऐप के थ्रू आप जो सीएम हैं और एलजी हैं उनके रिलीफ फंड में भी डोनेट कर सकते हैं। आपको एक डोनेट का बटन भी मिल जाएगा। इस ऐप के थ्रू आप लॉकडाउन की सर्विसेज को भी देख सकते हैं, जैसे कि राशन, कैसे राशन के लिए कैसे अप्लाई करना है, to find hunger relief centre, hunger relief centre को ढूंढने के लिए, फाइंड शेल्टर्स एंड मोर। तो ये पूरा था कोरोना ऐप के बारे में, दिल्ली कोरोना ऐप के बारे में। चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। NDRF sends in reinforcement.
आपको पता है कि अभी अरेबियन सी में एक साइक्लोन हिट करने वाला है जिसका नाम है निसार्गा। माना जा रहा है कि ये साइक्लोन गुजरात और महाराष्ट्र के कोस्ट पर हिट करेगा। तो आईएमडी ने पहले ही महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के लिए एक रेड अलर्ट नोटिस जारी कर दिया है। तो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने पहले ही सेफ्टी ले ली है। उन्होंने NDRF और काफ़ी सारे पुलिस और मिलिट्रेंट पर्सन पर्सनल्स को पहले ही उस एरिया में तैनात कर दिया है ताकि लोगों की पूरी सेफ्टी रखी जाए। तो हमारे लिए ये NDRF prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो देखते हैं क्या है ये NDRF। इसकी फुल फॉर्म है नेशनल डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फोर्स। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। इसको लॉ एक एक्ट को पास करके बनाया गया था। उस एक्ट का नाम है डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट। और NDRF का काम क्या है, कहीं पर भी इन पूरे इंडिया में कोई भी नेचुरल या मैन मेड डिज़ास्टर होता है तो वहाँ से लोगों को रेस्क्यू करना, उनको सेफली सेफगार्ड करना इस NDRF का मेन काम है। अब NDRF के रोल्स क्या हैं, तो पहला रोल है specialised response during disaster. NDRF की अपनी ही एक स्पेशलाइज्ड टीम होती है जिसको पूरी नॉलेज और स्किल्स होते हैं कि जब अगर कोई डिज़ास्टर आएगा तो उससे हमें टैकल कैसे करना है। तो NDRF quick response provide करता है कहीं पर भी कोई कैलेमिटीज़ आती है उस पर। सेकंड है proactive deployment during impending disaster situation. अगर कहीं पर भी डिज़ास्टर की सिचुएशन बन रही है तो वहाँ पर ये अपने जो भी रिस्पॉन्स टीम है उसको भेज देता है, उनको तैनात कर देता है। Third, acquire and continue upgrades its own training and skills. इसके इन, इनके लोगों की जितनी भी ट्रेनिंग और स्किल्स होती है ये टाइम टू टाइम उनके स्किल्स और ट्रेनिंग्स को इम्प्रूव करता रहता है। Fourth, liaisons. Liaisons means communication, मेल जोल बढ़ाना अपने टीम मेंबर्स के बीच। इनके टीम मेंबर्स में काफ़ी मेल जोल देखने को मिलता है। uh, अगर मेल जोल रहेगा तभी ये लोगों को रेस्क्यू कर पाएंगे। रिकोनेसेंस, रिकोनेसेंस मीन्स अगर कहीं पर भी इनको लगता है कि कोई कैलेमिटी आने वाली है तो ये अपने जो मिलिट्री पर्सन्स हैं वो वहाँ पर उनको भेज देते हैं। रिहर्सल करना, कोई भी कैलेमिटी आ रही है उसकी प्रैक्टिस करना, पहले से ही रेडी रहना। And mock drills. Mock drills होता है एक तरह से फेक प्रैक्टिस होती है कि अगर ये सिर्फ एक फेक प्रैक्टिस होती है कि अगर कहीं पर भी डिज़ास्टर आएगा तो हमें उससे टैकल कैसे करना है।
The fifth part is impart basic and operation level training to state response force. अब जितने भी स्टेट में अलग अलग स्टेट रिस्पॉन्स फोर्स होती है उनके ऊपर भी ये रेगुलेट करता है, उनको भी ये ट्रेनिंग और स्किल्स प्रोवाइड करता है। Six, community capacity building programme. अब ये कम्युनिटीज़ में भी प्रोग्राम्स चलाता है कि कैसे आपको डिज़ास्टर से अवेयर रहना है, कैसे आपको अवेयरनेस बिल्ड करनी है। Seventh, organise public awareness campaign. Public में भी ये अवेयरनेस क्रिएट करने का काम करता है कि लोगों को पहले से ही पता चले कि अगर अर्थक्वेक आएगा तो आपको कैसे रिस्पॉन्स करना है, कैसे आपको खुद को प्रिवेंट करना है, या फिर अलग अलग डिज़ास्टर और कैलेमिटीज़ की के बारे में अवेयरनेस ये प्रोवाइड करता रहता है। तो ये हमने पूरा एनडीआरएफ के बारे में पढ़ा। चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है France committed to deliver Rafale. हमने पिछले ही साल फ्रांस के साथ एक डील साइन की थी जिसमें हमने 36 राफेल जेट्स फ्रांस से परचेज़ किए थे। कोविड नाइन्टीन से पहले फ्रांस ने 8 राफेल जेट्स प्रिपेयर कर दिए थे इंडिया भेजने के लिए, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते ये पॉसिबल नहीं हो पाया और वो जेट्स हमें डिलीवर नहीं हुए। तो अब न्यूज़ आई है कि फ्रांस कह रहा है कि पेन हमें पेंडेमिक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको टाइम पर आपके जेट्स मिल जाएंगे। तो देखते हैं हमारे राफेल जेट्स कब तक आते हैं। तो हमारे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से राफेल जेट्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखते हैं क्या है ये राफेल जेट्स और जानते हैं इसके थोड़े स्पेशल फीचर्स। तो पहला पॉइंट है the Rafale is a fourth generation aircraft with twin engine. Rafale जो है ये फोर्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है जिसमें दो इंजन लगे हैं, तो इसीलिए ये वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट और मोस्ट पावरफुल एयरक्राफ्ट में से एक है। राफेल काफ़ी सारे मल्टीपल रोल्स भी प्रोवाइड करता है, जैसे कि air air defence, interception, ground support, in depth strike, reconnaissance, anti ship strikes and nuclear deterrence. Rafale provides standoff capability when any country attacks India. An, ac- an active electronic scanned array radar भी इसमें लगा है जिसका नाम है, एक रडार भी लगा है जिसका नाम है active electronically scanned array radar, जो 200 से 400 किलोमीटर तक देख सकता है अपने एनिमी को डिटेक्ट करने के लिए। इसमें एक मीका मिसाइल भी लगा है। मीका मिसाइल किससे यूज़ होता है? एयर से लैंड पर शूट करने के लिए मीका मिसाइल यूज़ किया जाता है, जिसकी रेंज 300 किलोमीटर तक होती है। तो ये हमने पूरा राफेल के स्पेसिफिकेशंस के बारे में पढ़ा। चलते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है इलेक्ट्रॉनिक्स इंसेंटिव्स स्कीम्स लॉन्च्ड।
मार्च के महीने में ये तीन स्कीम्स अप्रूव्ड हुई थी और अब हमारे telecom and IT minister mister Ravishankar Prasad ने इन तीनों स्कीम्स को अप्रूवल दे दिया है, ये लॉन्च्ड हो चुकी हैं। तो ये तीनों स्कीम्स हैं। फर्स्ट यहाँ पर production linked incentive, second component manufacturing scheme और third modified electronics manufacturing cluster. ये तीनों स्कीम अब लॉन्च कर दी गई हैं। इनको लॉन्च करने का मोटिव ये है कि ग्लोबली पूरे वर्ल्ड में सिर्फ पाँच या छः कंपनीज़ ऐसी हैं जिन्होंने मोबाइल की कंपनीज़ हैं जिन्होंने 80% मोबाइल मार्केट पर कब्ज़ा कर रखा है, सिर्फ इन पाँच और छः कंपनीज़ ने। तो इन स्कीम्स को लॉन्च करने का फ़ायदा ये है कि हम मेक इन इंडिया पे ज़्यादा फोकस करें, ना कि बाहर की फॉरेन कंट्रीज़ से परचेज़ करने पर। तो पहली जो स्कीम है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, इसमें दस फर्म्स को इंसेंटिवाइज करेंगे, जिसमें से पांच ग्लोबल की फर्म होंगी और पांच लोकल फर्म्स होंगी। ये करने का हमारा मोटिव ये है ताकि जो ग्लोबल की कंपनीज़ हैं वो भी हमारे इंडिया में पार्टिसिपेट करें और हमारे इंडियन मोबाइल प्रोडक्ट्स को और एनहेंस करें, ताकि हमारा मेक इन इंडिया जो कैंपेन है उसको हम अचीव कर पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे लेक्चर्स की पीडीएफ आपको मेरे telegram चैनल पर प्रोवाइड हो जाएगी। आप at the rate U P S C with Sonal Telegram पर सर्च करके भी मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपको डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम या डाउट है मेरे लेक्चर से रिलेटेड तो आप कमेंट कीजिए, I will answer. Thank you so much, have a nice day.